नमस्ते दोस्तों, आज हम आपको एक रोचक परियोजना के बारे में बताएंगे जो मशरूम उत्पादन के माध्यम से आत्मनिर्भरता, स्वास्थ्य और पर्यावरण के लक्ष्यों की प्राप्ति में मदद कर सकता है। एक परिचय। हमारी परियोजना का उद्देश्य है आत्मनिर्भरता, स्वास्थ्य और पर्यावरण के क्षेत्र में उन्हें प्रोत्साहित करना। इसके लिए हम मशरूम उत्पादन की महत्वता पर चर्चा करेंगे। दो मिशन और दृष्टि। हमारा मिशन है मशरूम प्रशिक्षण और व्यापार को स्पष्ट रूप से प्रस्तुत करना, जो आत्मनिर्भरता, स्वास्थ्य और पर्यावरण के साथ संगत है। तीन बाजार विश्लेषण। हमने लोकल और वैश्विक स्तर पर मशरूम की मांग और बाजार के लिए रुझान अनुसंधान किया है। चार प्रशिक्षण कार्यक्रम। हमने विस्तृत मशरूम पैदा करने के प्रशिक्षण कार्यक्रम की योजना बनाई है जो आत्मनिर्भरता में मदद करेगा। पाँच पर्यावरण स्वीकृत प्रथाएं। हमने मशरूम पैदा करने की पर्यावरण स्वीकृत प्रथाओं का वर्णन किया है जो हरित पर्यावरण के लिए योगदान करेगी। छह व्यावसायिक मॉडल और परिचय। हमने व्यावसायिक मॉडल और परिचय की योजना बनाई है जो व्यवसाय को आर्थिक स्थिरता प्रदान करेगी। सात मशरूमों के स्वास्थ्य लाभ। हमने मशरूमों के पोषण संबंधी और स्वास्थ्य से जुड़े लाभों का विवेचन किया है जो एक स्वस्थ समाज के लक्ष्य के साथ संगत हैं। आठ सशक्तिकरण और जीवनोपार्जन। हमने व्यक्तियों के सशक्तिकरण और आर्थिक स्थिरता के लिए यह पहल कैसे मार्गदर्शन प्रदान करती है, इसे महत्वपूर्णता दी है। नौ सततता और भविष्य की वृद्धि। हमने व्यवसाय की दीर्घकालिक सततता और वृद्धि के लिए रणनीतियों का विवरण किया है। हम प्लान कर रहे हैं कि व्यापार को लंबी अवधि तक स्थिर रखने के लिए विभिन्न उन्हें प्रेरित करने वाले विकल्पों और नई तकनीकों का आदान प्रदान करेंगे। हम संभावित सहयोग या साझेदारी के लिए योजनाएं विचार रहे हैं ताकि इस व्यवसाय को विस्तारित करने में मदद मिले। दस निष्कर्ष। इस प्रोजेक्ट में हमने महत्वपूर्ण बिंदुओं का संक्षेप किया है जो आत्मनिर्भरता, स्वास्थ्य और पर्यावरण के प्रभाव को हाईलाइट करते हैं। हमने व्यावसायिक मॉडल, पर्यावरण स्वीकृत प्रथाएं और सशक्तिकरण के माध्यम से कैसे इसे प्रासंगिक बनाया है, यह विस्तार से विवेचन किया है। हमने उद्देश्यों को स्पष्ट करके स्वार्थ और पहल में समर्थन बढ़ावा दिया है, जिससे ये प्रोजेक्ट समाज के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। हम आशा करते हैं कि यह हमारे लक्ष्यों की प्राप्ति में मदद करेगा। धन्यवाद। इस रूप में हमने प्रत्येक खंड को एक विस्तृत विवरण दिया है और निष्कर्ष में प्रकट किया है कि यह प्रोजेक्ट कैसे समाज में योगदान कर सकता है।